वेलकम टो इशानी वीडियोज गुम है किसी के प्यार के आने वाले एपिसोड में देखने के लिए तयार हो जाएए इशान ने अब यहाँ पर पूरी फैमिली जान दाव पर लगा दी थी और वहीं दूसरी तरफ अब यहाँ पर समरुद को पूरी तरसे ढूणने की कुशिश की जाएगी लेकिन समरुद तो गायब हो चुका है लेकिन कहां गया और उसके साथ-साथ क्या इशान अपनी सच्चाई यानि कि यहाँ पर उसने यहाँ पर सबसे बड़ी गड़़ की थी क्या वो बता पाएगा या फिर नहीं और आखिर में जब सच्चाई पता चलेगी सभी को इस सब के बारे में तो क्या यहाँ परिशान को माफ कर पाएगा फिर चली इस तारी बाते आपको बताते हैं जो कि आने वाले एपिसोड में सबसे बड़ा ट्विस्ट लाइंग की लेकिन इन सभी बातों को बताने से पहले आप सब एक लाइक जरूर कर देना चैनल पर नवी तक सबस्क्राइब नहीं किया तो सबस्क्राइब जरूर कर लेना आपको बताते हैं आने वाले एपिसोड के बारे में जो कि सबसे जादा इंट्रस्टिंग और काफी जादा बड़े ट्विस्ट के साथ में आप सब के सामने आएगा सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर समरुद बाकी सभी लोगों के साथ में गायव हो चुका है वहीं दूसरी तरह समरुद ने यहाँ पर जो हमला किया था पूरे परिवार के उपर और वो यहाँ पर पूरा परिवार अब आपने आपको खोड़ चुका है यानि कि यहाँ पर सवी का पूरा परिवार अब उसे छोड़ कर जा चुका है उसकी बहन को छोड़ कर क्योंकि अब यहाँ पर उसकी बहन उसके साथ में है लेकिन उसके बहन कोमा में है और आने वाले एपिसोड में इशान यहाँ पर पुलिस वालों के साथ में आएगा वो भी सभी के पास में और उसके साथ-साथ कहानी पूरी तरह से नए मोर पर आने वाली है और सबसे बड़ हो चुकी है उसको समालने वाली उसकी बहन भी अब यहाँ पर कोमा में जा चुकी है जिसके लिए अब यहाँ पर सभी से शादी करेगा इशान और क्या होगा यहाँ पर तब जब शादी करके पहुंचेगा इशान घर पर आपको क्या लगता है कमेंट करके जबर बताना चैन